परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ एक बार फिर से कि परमेश्वर ने मौका दिया कि उसके जीवित वचन के ऊपर हम लोग मनन करें। और आज का जो समय है बहुत ही कीमती समय है हमारे पास, और हम जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह का शुभ आगमन बहुत निकट है। और जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो बाइबल में बहुत सारी बातें हमारे जीवन में ऐसी होती हैं जो जिन्हें हम जानते नहीं और वो अचानक हमारे जीवन में हो जाती हैं। हालेलुया। आज का जो एपिसोड है वो 48 हकीकत का 48वां एपिसोड है और इसमें हम भाग चार में पहुँच गए हैं और आज ये आखिरी है, आखिरी भाग है। वैसे तो बहुत सारे हिस्से हैं इस मैसेज के, लेकिन मैं चार में ही समाप्त करना चाहूँगा इसको, क्योंकि बहुत सारे मैसेज और भी हैं जो हम आगे चलकर अपने ग्रुप में हम देखने पाएँगे। हालेलुया। तो आज का जो मैसेज है, आपको याद होगा जो पहला भाग था उसमें हमने खोजा के विषय में देखा था कि परमेश्वर ने खोजा को क्यों चुना, क्योंकि वो लौटते समय बाइबल पढ़ रहा था। फिर हमने देखा दाऊद को, क्योंकि दाऊद के अंदर वो खासियत थी जो परमेश्वर को पसंद थी। वो सब आप जानते हैं। मेरा जो भाग 46 है उसमें आप देख सकते हैं, यूट्यूब पर आप सर्च कर सकते हैं वर्ड ऑफ ट्रूथ मिनिस्ट्री के नाम से। और दूसरी जो तीसरी जो स्त्री थी वो उनका नाम सारपत की विधवा के नाम से वो जानी जाती है बाइबल में, सारपत की विधवा, जिसका विषय में प्रभु यीशु मसीह ने भी उसका जिक्र किया लूका चार की पच्चीस आयत में। तो उसको चुना परमेश्वर ने क्योंकि उसने आज्ञा का पालन किया था, क्योंकि परमेश्वर ने एलिया से कहा था कि मैंने एक स्त्री को तेरे लिए भोजन कराने की आज्ञा दी है। तो उसने आज्ञा का पालन किया, जो कुछ भी था उसके पास वो सब कुछ उसने जो है एलिया के सामने रख दिया। और हम देखते हैं कि परमेश्वर ने उसको बहुत कुछ दिया, बहुत बहुत दिनों तक वो पूरा घराना उन्हीं थोड़े से थोड़ी सी उसमें थोड़े से मैदे में और थोड़े से तेल में वो खाते रहे। आज का जो व्यक्तित्व है वो है संत पौलुस। क्या वजह थी ऐसी कि परमेश्वर ने संत पौलुस को चुना? आज हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे और ज्यादा समय मैं आपका नहीं लूँगा, थोड़े से शब्दों में बहुत सारी बातें आज हम करेंगे। और संत पौलुस जो है वो बहुत ही कट्टर व्यवस्थापक थे। संत पौलुस जब वो शाऊल थे तब वो बहुत कट्टर व्यवस्थापक थे। और हम देखते हैं, आइए मेरे साथ निकाल लीजिए प्रेरितों के काम नौ अध्याय पहली आयत से पढ़ेंगे, वहाँ पर क्या लिखा है। प्रेरितों के काम नौ अध्याय और उसकी पहली आयत से मैं पढ़ूँगा, ध्यान से सुनिए परमेश्वर का वचन क्या बताता है। यहाँ पर इस तरह से लिखा है कि और शाऊल जो अब तक प्रभु के चेलों को धमकाने और घात करने की धुन में था, महायाजक के पास गया और उस उससे दमिश्क की आराधनालयों के नाम पर इस अभिप्राय की चिट्ठियाँ मांगी कि क्या पुरुष क्या स्त्री जिन्हें वह इस पंथ पर पाए उन्हें बांधकर यरूशलेम में ले जाए। परंतु चलते चलते जब वह दमिश्क के निकट पहुँचा तो एकाएक आकाश से उसके चारों ओर ज्योति चमकी और वह भूमि पर गिर पड़ा और यह शब्द सुना कि हे शाऊल, हे शाऊल, तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, हे प्रभु, तू कौन है? उसने कहा, हे, मैं यीशु हूँ जिसे तू सताता है, परंतु अब उठकर नगर में जा और जो तुझे करना है वह तुझसे कह दिया जाएगा। हालेलुया। जो तुझे करना है वो तुझे कह दिया जाएगा या तुझे बता दिया जाएगा। संत पौलुस के विषय में हम सब जानते हैं कि वो चेलों को धमकाने में, जैसे अभी हमने पढ़ा भी है कि चेलों को धमकाने में और मारने में, जब स्तिफनुस को जब जवान लोग मार रहे थे, पथरवा कर रहे थे और वो कपड़े उतार कर जब उसको पथरवा कर रहे थे तो उन कपड़ों की रखवाली पौलुस ही कर रहा था, शाऊल कर रहा था जब उस समय शाऊल था। हालेलुया। तो क्या ऐसी क्या खासियत थी शाऊल के अंदर कि परमेश्वर ने शाऊल के ऊपर दृष्टि की और उसको चुन लिया अपने बेहतरीन काम के लिए, अपनी सेवकाई के लिए। हम जानते हैं कि वो शाऊल जो कलीसिया को सताता था, चेलों को सताता था, मारता था, बंदी गृह में डालता था, और जब जवान लोग स्तिफनुस को मार रहे थे तो उनकी कपड़ों की रखवाली कर रहा था, बहुत एंजॉय कर रहा था उसको। तो ऐसी क्या खासियत थी शाऊल में जो परमेश्वर को पसंद आ गई? हालेलुया। हम देखते हैं कि गमलीएल के कदमों में बैठकर संत पौलुस ने व्यवस्था को सीखा, व्यवस्था को पाया, उसने शिक्षा प्राप्त की गमलीएल से, और गमलीएल की तरह वो भी एक पक्का व्यवस्थापक बन गया। और वो इस बात से, इस बात के लिए परेशान था क्योंकि जो व्यवस्थापक लोग हैं, जो व्यवस्था को मानने वाले हैं, वो प्रभु यीशु मसीह के ऊपर विश्वास नहीं करते। और यही वजह थी कि संत पौलुस जो है वो यीशु मसीह के अनुयायियों के पीछे पड़ गया, उन्हें मारता, उन्हें घसीटता, उन्हें बंदी गृह में डालता और उन्हें बहुत टॉर्चर करता था, बहुत परेशान करता था। और हम देखते हैं कि संत पौलुस के अंदर वो जलन थी परमेश्वर के प्रति। वो कहता था कि एक ही परमेश्वर है, तो ये एक मनुष्य के पीछे क्यों जा रहे हैं, ये लोग मनुष्य के पीछे क्यों जा रहे हैं। ये सारी बातें उसके अंदर थी कि ये एक, एक जीवित परमेश्वर है, एक ही परमेश्वर है, तो ये लोग एक मनुष्य के पीछे जिसका नाम यीशु है उसके पीछे क्यों जा रहे हैं। ये जलन, ये जील उसके अंदर थी, ये आग उसके अंदर थी, और ये आग ही परमेश्वर को पसंद आ गई। हालेलुया। मैं आपके साथ एक वचन शेयर करना चाहता हूं, और वो वचन है नीति वचन 22 अध्याय और उसकी 6 आयत। देखिए उसमें क्या लिखा है। नीति वचन 22 अध्याय और उसकी 6 आयत।
यहाँ पर इस तरह से लिखा है कि लड़के को शिक्षा उसी मार्ग की दे जिसमें उसको चलना चाहिए और वह बुढ़ापे में भी उससे ना हटेगा। हालेलुया। लड़के को शिक्षा उसी मार्ग की दे जिस पर उसको चलना चाहिए और वो बुढ़ापे में भी उससे ना हटेगा। हालेलुया। और यही बात शाऊल के साथ हुई। बचपन में जो उसको शिक्षा दी गई, व्यवस्था की शिक्षा दी गई, बचपन में जो उसको सिखाया गया कि सिर्फ एक ही परमेश्वर है और एक ही प्रभु है जिसके पीछे हमें चलना है, उसी को मानना है, उससे अलग हम किसी को नहीं मान सकते, क्योंकि दस आज्ञाओं में पहली आज्ञा जो है, जो इजरायलियों को मूसा के द्वारा परमेश्वर ने दी कि तू मुझे छोड़ दूसरों को ईश्वर करके ना मानना। तो हम देखते हैं कि संत पौलुस के अंदर वो जलन थी परमेश्वर के प्रति कि एक ही परमेश्वर है, तो ये लोग ये यीशु मसीह के पीछे क्यों जा रहे हैं? ये कट्टरपन, ये कट्टरपन परमेश्वर को भा गया और परमेश्वर ने समझ लिया कि अगर ये विश्वास में आ गया तो ये कट्टरपन मेरे बहुत काम आएगा। हालेलुया। और हम देखते हैं कि जब पौलुस को, जब शाऊल को परमेश्वर ने पकड़ा दमिश्क के राह में, तब उससे कहा कि जो तुझसे कहा जाएगा तू करेगा। हालेलुया। और ऐसा ही हुआ। वो पत, वो कट्टर कट्टर व्यवस्थापक जो एक ही परमेश्वर को मानने वाला था, वो कट्टर व्यवस्थापक जो यीशु मसीह के अनुयायियों को परेशान करने में, टॉर्चर करने में लगा था, उसकी जिंदगी बदल गई, उसके विचार बदल गए, उसका मत बदल गया, उसकी सोच बदल गई, परिस्थितियाँ बदल गई, सारे समीकरण बदल गए और वो शाऊल जो था वो पौलुस बन गया। और उसके बाद हम देखते हैं कि लगभग तेरह या चौदह पत्रियाँ शाऊल ने लिखी और हम देखते हैं कि कुरिन्थियों में, कुरिन्थियों में उसने लिखा है कि मैं कलीसिया की चिंता में इतने मैंने जोखिम उठाए हैं, मैं मृत्यु में, मृत्यु के जोखिमों में रहा, जहाज टूट गए, मैं समुन्द्र में पड़ा रहा रात रात भर, डाकू के जोखिमों में, ये सारी बातें उसने जिक्र की हैं अपने कि मैं इस तरह का हो गया। लेकिन एक बात बहुत अच्छी है जो शाऊल कहता है पौलुस बनने के बाद, वो कहता है कि मैं चाहता हूं कि मैं प्रभु यीशु मसीह की मृत्यु के समीप पहुँच जाऊँ। हालेलुया। मैं उसकी मृत्युंजय की सामर्थ को देखने पाऊँ। हालेलुया। मैं वहाँ तक पहुँच जाऊँ जहाँ तक यीशु मसीह पहुँच गए थे। हालेलुया। लेकिन फिर भी फिलिप्पियों की पत्री में वो कहता है कि मैं अभी भी दौड़े जा रहा हूँ, ये नहीं कि मैंने पकड़ लिया है, मैं अभी भी दौड़ रहा हूँ। और क्यों? क्योंकि वो टारगेट जो है, वो मुकुट जो है मेरे सामने रखा है ताकि मैं उसको पालूं। हालेलुया। वो पौलुस जो पहले शाऊल था, वो कट्टर था बहुत, वो प्रभु यीशु मसीह के अनुयायियों को बहुत सताता था, बहुत टॉर्चर करता था, बहुत परेशान करता था, और ये कट्टरपन ही परमेश्वर को भाग गया। और इस कट्टरपन के कारण परमेश्वर ने शाऊल को पौलुस बनाकर अपने लिए इस्तेमाल किया। और हम जानते हैं कि शाऊल ने मरते दम तक प्रभु यीशु मसीह की सेवा की, और जब सन सत्तर में नीरो राजा ने उसका गला काट कर उसकी हत्या करवा दी, तब तक वो प्रभु यीशु मसीह का अनुयायी बना रहा। हालेलुया। ऐसी ही चीजें प्रभु हमारे अंदर देखता है। एक खास बात हम अपने अंदर पैदा करें, और पैदा क्या करें, हम सबके अंदर होती है वो बातें, लेकिन हम उसे उजागर नहीं करते। हालेलुया। हम अपने अंदर वो चीज पैदा करें, वो जो चीज परमेश्वर ने हमको दे दी है, हम उसे ग्रो करें, हम उसे ग्रोथ करें, हम उसे बढ़ाएँ। हालेलुया। क्योंकि हम देखते हैं कि जिस चीज में जीवन होता है वो ही बढ़ती है, और जिसमें जीवन नहीं होता वो नहीं बढ़ती। इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें संसार में बनी हुई हैं, और जब वो बनी थी, वो सैकड़ों साल बाद भी वो ऐसी ही खड़ी रहती है, वो नहीं बढ़ती क्योंकि उनके अंदर जीवन नहीं है। बल्कि इसके विपरीत एक बीज जब जमीन के अंदर जाता है, वो फूट निकलता है, वो पौधा बनता है, वो पेड़ बनता है, और वो बढ़ते बढ़ते बढ़ता चला जाता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जीवन है। अगर हम प्रभु में नहीं बढ़ रहे हैं, अगर हम अपनी उस खासियत को नहीं बढ़ा रहे हैं, तो इसका मतलब हमारे अंदर जीवन नहीं है। मेरे प्यारे मित्रों, प्रभु यीशु मसीह ने यूहन्ना चौदह अध्याय और उसकी छह आयत में कहा है कि सत्य मार्ग और जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं जा सकता। हालेलुया। आज हम अपने अंदर उस जीवन को पैबस्त कर लें, हम अपने अंदर उस जीवन को उतार लें जिसका नाम प्रभु यीशु मसीह है। जब वो जीवन हमारे अंदर आ जाएगा तब हम ग्रोथ करेंगे, और वो विशेषताएं जो परमेश्वर ने खोजा में देखी, जो सारपत की विधवा में देखी, जो दाऊद में देखी, जो शाऊल में देखी, वो विशेषता हमारी भी परमेश्वर को नजर आएगी, और परमेश्वर हमें भीड़ में से अलग कर कर कहेगा कि तू मेरा ही है, मैं तुझसे प्रेम रखता हूँ। हालेलुया। हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं कि हमारे पास ऐसा परमेश्वर है जो सब पर दृष्टि रखता है, जो हमें चुन लेता है, हमारी खासियत को देखता है और उस खासियत को अपनी सेवा के लिए इस्तेमाल करता है। हालेलुया। मैं धन्यवाद देता हूँ आज के सुंदर वचन के लिए। आप लोगों का भी धन्यवाद देता हूँ कि आपने अपना कीमती समय निकाला और इस वचन को सुना। मेरा जो चैनल है यूट्यूब पर, उसे सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। मेरे चैनल का नाम है वर्ड ऑफ ट्रूथ मिनिस्ट्री, उसमें आप शामिल हो सकते हैं और बहुत सारी बातें हैं जो हम सीखते हैं, क्योंकि वर्ड ऑफ ट्रूथ मिनिस्ट्री एक बाइबल स्कूल भी चलाती है दिल्ली में, जिसका नाम है word of truth Bible school. और वहां पर हम सब मिलकर, बहुत से लोग हैं, हम मिलकर बहुत से लोगों को प्रभु की शिक्षा देते हैं, वचन से हम उनको सिखाते हैं। ये सब प्रभु की अधीनता में होता है। जो प्रभु हमको बताता है वो हम सबको बताते चले जाते हैं। हालेलुया। आप हमारे साथ जुड़िए, आगे बढ़ेंगे, परमेश्वर के काम को करेंगे और बहुत से लोगों के लिए हम मिलकर परमेश्वर के राज्य की तैयारी करेंगे। हालेलुया।
मैं धन्यवाद देता हूँ आप सबका, प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद देता हूँ और विनती करता हूँ कि प्रभु आप सबको अपने में आगे बढ़ाए। आइए एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे, उसके बाद मैं समाप्त करूँगा। परमपिता परमेश्वर, मैं धन्यवाद देता हूँ प्रभु आज के सुंदर वचन के लिए जो तूने दिया प्रभु जी। मैं विनती करता हूँ प्रभु जी, हम सबको प्रभु जी समझ बुद्धि ज्ञान दे मेरे परमेश्वर। हमें, हम, हमारे अंदर जो भी विशेषता है प्रभु जी, उसे ऊपर निकालने में हमारी मदद सहायता कर मेरे प्रभु। हम उसे अपनी इच्छाओं से दबाए नहीं, बल्कि प्रभु जी उसे हम उजागर करें और तेरे सम्मुख लेकर आए प्रभु जी। हम, हमारे अंदर खोजा के समान, सारपत की विधवा के समान, हमारे अंदर दाऊद के समान, हमारे अंदर शाऊल के समान वो विशेषताएँ भरी पड़ी हैं प्रभु। हम चाहते हैं प्रभु तू हमसे बातचीत कर और वो विशेषताएँ उभार, ताकि प्रभु जी हम तेरे लिए खोजा की तरह प्रभु जी, शाऊल की तरह, दाऊद की तरह प्रभु जी हम कार्य करने वाले बन सके। हालेलुया। मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभु जी आने वाले दिनों के लिए हम सबको तैयार कर, ताकि प्रभु जी हम तेरे लिए वो काम कर सके जो तू हमसे चाहता है और हम सब मिलके बहुत से लोगों के लिए उद्धार का कारण बन जाए। आने वाले दिनों में प्रभु जी देश में चुनाव होने वाला है प्रभु जी, उसके लिए भी मैं विनती करता हूँ प्रभु जी ऐसी प्रबल सरकार देना मेरे परमेश्वर जो तेरे कार्य में बाधा ना डाल सके प्रभु, और प्रभु जी तेरा कार्य बढ़ता चला जाए प्रभु जी, और बहुत से लोग जान सके कि प्रभु यीशु मसीह ही प्रभु है। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी इस प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु मसीह के नाम से माँगता हूँ, आमीन, आमीन, आमीन। Thank you Jesus. मैं धन्यवाद देता हूँ आप सबका भी कि आपने अपना कीमती समय निकाला और इस वीडियो को देखा, इस मैसेज को सुना। तो इसके, इस मैसेज को आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए। और आज ये आखिरी जो हकीकत का जो परमेश्वर किन्हें चुनता उसका चौथा भाग था, आज आखिरी हिस्सा था इसका। अगले हफ्ते चौदह जो फरवरी है उसको एक सांसारिक त्यौहार मनाया जाता है जिसका नाम है वैलेंटाइन डेज। उसके ऊपर मैं तेरह तारीख को आपके साथ फिर मुखातिब होऊँगा, उस पर हम बातचीत करेंगे। हम देखेंगे बाइबल इस विषय में क्या बातचीत करती है। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। आप खुश रहिए, प्रभु में बढ़िए, प्रभु आपको सुरक्षित रखे और अपनी सारी आशीषों से आपको भरपूर करे। यीशु के नाम से माँगता हूँ, आमीन, आमीन, फिर आमीन।